इस कमपनी की शुरुआत हुई थी हेस्टर बायो साइनसिस राजी गांधी साव हैं जो इस कमपनी के प्रामोटर हैं देश की दिगज एनिमल हेल्थ केर कमपनी है और पॉल्ट्री में यानि की जो होती ना पॉल्ट्री में मुर्गे मुर्गियां वा गजा सारे जो दूसरी यह सब होते हैं उनको वैक्सिन लगती है और वैक्सिन बनाने की वाली यह दूसर सबसे बड़ी प्रोडीूसर है यह कंप्नी तीस से जाड़ा देशों में कम्सित का में काम का आजे और कई सारे अंतराश्य संगठरों के साथ इनकी पार्टनर्शिप है आये हमरे साथ कंप्न है हेस्टर बायो को जिस वज़े से हमने बुलाया है गांधी साब को बातचीत करने के लिए वह ये कि बढ़ फ्लू का प्रकोप थोड़ा बढ़ता वा नज़र आ रहा है पहले योरोप में एशिया में और अब भारत में भी कुछ ऐसे मामले सामने आते हैं राजी गांधी सा क्या किसी तरके आपके कारोबार पर असर पड़ता है क्या आपके वैक्सिन्स बढ़ते हैं ज्यादा बिकते हैं ये जरा कोर्रिलेशन समझाईए सब नमस्ते जी हमारी कंपनी हेस्टर बायो साइंसेज कई प्रकार के एनिमल वैक्सिन्स बनाती है पोल्टरी, कैटल, शीप, गोट और स्वाइन ये सब स्पीशीज के डिजीज के अगेंस्ट हम लोग वैक्सिन्स बनाते हैं ज्यादा तर हमारा पोल्टरी में इंडिया में अ अराउंड 65-70% पोल्टरी वैक्सिन्स के अलावा अभी गवर्मेंट ओफ इंडिया, ब्रुसेला वैक्सिन और इम्मुनिजेशन प्रोग्राम, टीपी आर वैक्सिनेशन इन शीप और इम्मुनिजेशन प्रोग्राम जो उन्होंने चालू किया है, यह भी वैक्सिन हम या कुछ महीनों या दो साल में एक बार कुछ आते रहता है, उसका रेजरेक्शन होता है, फिर वापस दाउन हो जाता है, इंडिया में बर्ड फ्लू के वैक्सिन डायरेक्ली बनाने की पावंदी है, हम लोग नहीं बनाते हैं, कोई भी कम्पी बर्ड फ्लू का अभी वैक तो बर्ड फ्लू का इंपेक्ट बहुत कम आएगा पोल्डरी में, आज की डेट में भी जो बर्ड फ्लू की बाते सब जगह पर आ रही है, वो बर्ड फ्लू है एक छोटे एरिया में, ठाने डिस्ट्रिक्ट में, और सीमित वहीं तक है, तो मुझे लगता नहीं अभी इसक अचा वैक्सिनेशन होगा, तो इसका मतलब इतना कोई बड़ा भारी कम नुक्शा नहीं होगा, ये एक हवा में बात आ रही है कि बर्ड फ्लू है, तो फिर चिकन मत खाओ, अंडे मत खाओ, लेकिन वो उसी की वज़े से ये थोड़ा डर है, बाकी और कुछ नहीं है, इम्म्यूनिटि अगर अच्छी है, तो बर्ड फ्लू आने की संभावना बहुत कम हो जाती है, और बर्ड फ्लू के कभी भी बाउट आता है तो बाकी वैक्सिन के सेल डेफिनेटली काफी बढ़ जाते हैं, तो क्या सर ये बर्ड फ्लू की वैक्सिन कोई इंडिया में इंपोर्ट भी नहीं होती और बनाते भी नहीं है तो इसका मतलब क्लियर है कि जब भी बढ़ सु आएगा तो आपकी जो वह दूसरी इम्मुनिटी बढ़ाने वाली वैक्सिन से उसकी सेल्स बढ़ती है ऐसा कोई इंडिकेशन अभी भी आ रहा है और लास्ट येर भी हमारा क Q2, Q3, Q4 का अगर आप सेल्स देखेंगे काफी बढ़ाती हो गई थी वो मतलब वैसे तो कोविड की वज़े से सब कुछ डाउन था लेकिन हमारा सेल लास्ट येर भी बहुत काफी था बर्ड फ्लू आने की वज़े से और अभी भी थोड़ी संभावना दिक रही है कि बर् पहार का रेविन्यू करीबन 12 से 14 परसंट का है बाकी पूरा इंडिया में ही है वैसे तो हमने काफी जोर लगाया था इंटरनेशनल मार्किट में लेकिन जो कोविड की वज़े से पूरा इंटरनेशनल एर ट्रेवल, ट्रांसपोर्ट, कार्गो सब बंध हो गया था तो फि बात है गांजी साब बहुत धन्यवाद सर आपका हमारे लिए वक्त दिया और आपने पूरा यह मामला समझा यह नहीं तो हम तो अभी तक यही समझ देते कि बर्ड फ्लू की यही वैक्सिन बनती है यही लगती है और आपकी कंपनी बनाती है आपने बहुत अच्छे से होता है तो थेंक्यू सो मच सर आप समय देने के लिए धन्यवाद आपका